नमस्कार, मैं advocate naresh kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhankagyan पर। दोस्तों, भरण पोषण के बारे में जितने भी कानूनी प्रावधान बने हैं उन सब के पीछे एक ही उद्देश्य रहा है, सामाजिक कल्याण का। और इसी उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए हाई कोर्ट्स और Supreme Court के द्वारा अलग-अलग समय पर अलग-अलग सिद्धांत भी दिए गए हैं। वर्तमान स्थिति में भरण पोषण के लिए कानूनी प्रावधानों पर एक नज़र डालें तो भरण पोषण के लिए प्रावधान सेक्शन 125 crpc में, सेक्शन 24 और 25 हिंदू मैरिज एक्ट में, section 18 Hindu adoption and maintenance act, section 37 special marriage act और घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम में दिए गए हैं। अब तक होता ये था कि जब भी किसी मामले में कोर्ट को इंटरिम maintenance तय करना होता था तो कोर्ट ये मानकर चलता था कि जिस भी महिला के द्वारा इंटरिम maintenance के लिए एप्लीकेशन लगाई गई है तो उस महिला को इंटरिम maintenance की आवश्यकता है और वो महिला इस लायक नहीं है कि खुद से कमाकर अपना भरण पोषण कर पाए। और फिर इंटरिम maintenance तय करते टाइम कोर्ट अपने विवेक के आधार पर ही कोई भी रकम तय कर देती थी, जो कि कई बार तो महिला के लिए काफ़ी अपर्याप्त होती थी और कई बार maintenance का पेमेंट करने के लिए एकदम अवास्तविक हो जाती थी, यानी कि उसकी इतनी क्षमता ही नहीं होती थी कि वो इतनी अमाउंट का पेमेंट कर पाए। कई बार पत्नी एक से ज़्यादा कानूनी प्रावधानों के अंतर्गत भी maintenance के लिए एप्लीकेशन लगा देती है और अब तक की कानूनी स्थिति भी यही रही है कि हाई कोर्ट्स और Supreme Court के द्वारा इस कानूनी प्रावधान को मान्यता दी गई है कि पत्नी अलग-अलग प्रावधानों में maintenance प्राप्त करने की हकदार है। लेकिन जैसे-जैसे हमारी सामाजिक व्यवस्थाओं में बदलाव हुआ, आज के सिनेरियो में काफ़ी शादियां बहुत कम टाइम तक चलती हैं और बहुत जल्दी टूट जाती हैं और शादियों के टूटने के पीछे कारण भी बहुत छोटे-छोटे होते हैं। ऐसी स्थिति में काफ़ी कम समय की शादी के लिए, कई-कई बार तो कुछ दिनों या कुछ घंटों की शादी के लिए ही पति को जीवन भर maintenance देना पड़े, ये कतई न्यायपूर्ण नहीं है। दूसरी तरफ देखें तो हमारे समाज में शिक्षा का काफ़ी विस्तार हुआ है, महिलाओं में शिक्षा काफ़ी बढ़ी है, कई बार तो पत्नी पति से ज़्यादा पढ़ी लिखी भी होती है। ऐसी स्थिति में पत्नी खुद को मेंटेन करने में सक्षम होती है, लेकिन केवल इस कारण से कि वह पत्नी है और पति के खिलाफ कानून में व्यवस्था है, प्रावधान है, इसीलिए पति को उसे जीवन भर मेंटेन करने के लिए कंपेल किया जाए, ये भी कतई न्यायपूर्ण नहीं है। कई बार ऐसा भी होता है कि पत्नी शादी के पहले कोई नौकरी या कोई रोजगार कर रही हो और शादी के बाद उसे छोड़ देती है, और जब सेक्शन 125 में एप्लीकेशन लेके आती है तो उसमें यह लिखती है कि मैं इस समय कोई काम नहीं कर रही हूँ और ना ही खुद को मेंटेन करने में सक्षम हूँ।
ऐसी पत्नियां भी कोर्ट से ऑर्डर लेके और पति के खिलाफ maintenance का ऑर्डर पारित करवा लेती हैं। ऐसी सारी स्थितियों में, ऐसे सामाजिक सिनेरियो में नई स्पष्ट और आज के युग के लिए व्यवहारिक व्यवस्था की आवश्यकता बहुत ज़्यादा बढ़ गई। इसीलिए Supreme Court ने अभी हाल ही में 4 नवंबर 2020 को rajnesh vs neha के एक मामले में एक गाइडलाइन जारी की है, जिसमें maintenance से संबंधित मामलों के लिए एक व्यवस्था बना दी गई है और उस गाइडलाइन को भारत की सभी कोर्ट्स पर लागू किया गया है। आज के वीडियो में हम Supreme Court के इसी निर्णय में दी गई गाइडलाइंस के मुख्य पहलुओं के बारे में जानने वाले हैं। लेकिन इसके पहले यदि आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, ताकि आने वाले नए लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की जानकारी आपको मिल सके। अब हम बात करते हैं Supreme Court के इस ऑर्डर के साथ दी गई गाइडलाइंस के मुख्य हाईलाइट्स के बारे में। पहले अलग-अलग हाई कोर्ट्स और Supreme Court का ये मत था कि पत्नी अलग-अलग कार्यवाहियों के जरिए maintenance प्राप्त कर सकती है, लेकिन इस निर्णय में ये स्थिति स्पष्ट कर दी गई है कि यदि पत्नी पहले से किसी कार्यवाही के द्वारा maintenance की कोई राशि प्राप्त कर रही है और उसने किसी अलग प्रावधान में एप्लीकेशन maintenance के लिए लगाई है, तो जो राशि वो पहले से प्राप्त कर रही है उस राशि को समायोजित किया जाएगा और उस राशि को ध्यान में रखते हुए ही नई कार्यवाही में maintenance की अलग रकम तय की जा सकेगी और नई कार्यवाही से केवल बैलेंस की रकम ही पत्नी को दिलवाई जाएगी। इसी निर्णय के द्वारा एक बड़े विरोधाभास को भी खत्म किया गया है। Section 125 crpc में प्रोविजन है कि कोर्ट या तो ऑर्डर की तारीख से या फिर एप्लीकेशन फाइल किए जाने की तारीख से maintenance का भुगतान किए जाने का ऑर्डर कर सकता है, लेकिन Supreme Court ने इस निर्णय में ये एकदम क्लियर कर दिया कि हर मामले में कोर्ट को एप्लीकेशन लगाए जाने की तारीख से ही maintenance दिलवाए जाने का ऑर्डर करना है। तीसरी सबसे बड़ी विसंगति और समस्या maintenance के क्वांटम को लेकर थी, यानी कि कितनी रकम तय की जाए जो पत्नी के लिए पर्याप्त हो और जिसे पति अफोर्ड कर सकता हो। इसमें समस्या ये होती थी कि क्योंकि हर पत्नी अपनी पेटिशन और एफिडेविट में पति की इनकम ज़्यादा से ज़्यादा बताती थी और पति अपने जवाब और एफिडेविट में अपनी इनकम को कम से कम और दायित्वों को ज़्यादा से ज़्यादा बताता था। ऐसी स्थिति में कोर्ट के पास स्वयं विवेक के अलावा और कोई रास्ता नहीं था या इतनी सामग्री फाइल पर नहीं होती थी जिससे वो इंटरिम maintenance के लिए एक अप्रोप्रिएट रकम तय कर पाए। इसके समाधान के लिए Supreme Court ने व्यवस्था दी है कि पत्नी को और पति को दोनों को एक एफिडेविट देना होगा। ये एफिडेविट कृषि पर निर्भर रहने वाले लोगों के लिए अलग और कृषि पर निर्भर नहीं रहने वाले लोगों के लिए अलग-अलग होगा।
एफिडेविट का फॉर्मेट भी Supreme Court के द्वारा तय किया गया है। इस फॉर्मेट में यदि कोई आवश्यक चेंजेस हों तो अलग-अलग स्थानों के कोर्ट अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं। इन एफिडेविट्स में पक्षकारों का विवरण, उनकी एजुकेशनल स्टेटस का विवरण, शादी का विवरण और उनके बीच में चल रही कार्यवाहियों का सारा विवरण आएगा। साथ ही पक्षकारों की शिक्षा, उनके कमाए जाने की क्षमता और वर्तमान रोजगार की पूरी डिटेल आएगी। यदि एफिडेविट पत्नी का है तो उसमें यह भी अंकित किया जाएगा कि क्या शादी के पहले वो कोई नौकरी या रोजगार कर रही थी, यदि कर रही थी तो वो क्या था। इन शपथ पत्रों में इतनी पर्याप्त सूचना कोर्ट के सामने आ जाएगी कि कोर्ट ये तय कर सके कि क्या पत्नी maintenance प्राप्त करने की हकदार है और अगर हकदार है तो उसे कितनी राशि maintenance के रूप में दिलवाई जाए। इतना ही नहीं, यदि इन एफिडेविट्स में कोई भी पार्टी गलत कथन करती है तो ऐसी पार्टी के खिलाफ कोर्ट एक सौ पचानवे और 340 crpc की कार्यवाही भी कर सकती है। ये शपथ पत्र कंपलसरी करने से भरण पोषण के मामलों में निर्धारण करना बहुत ही आसान हो जाएगा, जिससे कोर्ट का समय भी बचेगा और एक उचित आदेश भी कोर्ट कर सकेगी। दोस्तों, इसके अलावा भी आपका कोई सवाल हो या आप अपने किसी मामले के संबंध में मुझसे डिस्कस करना चाहते हो तो स्क्रीन पर ऊपर दिए गए नंबरों पर आप WhatsApp करके या फ़ोन करके कॉल बुक करवा सकते हैं। आज के लिए इतना ही। ऐसे ही लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।